ये है जेएमडी न्यूज एंड नेटवर्क और आप देख रहे हैं itvhindustan.
प्रदेश सरकार की पहल उद्यान विभाग के सौजन्य से अब सीमांत क्षेत्र जोशीमठ में सेब बागवानी में आएगा क्रांतिकारी परिवर्तन। जी हां, आने वाले 3 सालों में पहली अमेरिकन प्रजाति के सेबों की फसल तैयार होगी। सेब काश्तकारों ने क्लोनल रूट स्टॉक प्रजाति की नई तकनीक के 1300 नए पेड़ों का उगान का बीड़ा उठाया है। सीमांत प्रखंड में खत्म हो चुकी सेब की रॉयल डेलिसिस प्रजाति के स्थान पर अब क्लोनल रूट स्टॉक प्रजाति का सेब उगाया जाएगा। क्लोनल रूट स्टॉक प्रजाति के सेब के पेड़ों के क्षेत्र में दस्तक देने से अब पर्यटन के साथ बागवानी के रूप में विकसित होगा जोशीमठ क्षेत्र। उद्यान विभाग जोशीमठ इन दिनों जोशीमठ फल पट्टी को बागवानी के रूप में विकसित करने की कवायद में जुट गया है। इसके तहत काश्तकारों को क्लोनल रूट स्टॉक जैसी नवीन प्रजाति के सेब और अखरोट के पौधे दिए जा रहे हैं। हिमालय प्रदेश की तर्ज पर पर्यटन स्थल जोशीमठ और आसपास के गांवों को अब बागवानी के रूप में और नए रूप में विकसित किया जाएगा। यहाँ पर सेब, कीवी के उन्नत किस्म के पौधे लगाए जाएंगे। इसके लिए काश्तकारों से पौधों के लिए विभाग द्वारा डिमांड लेकर पेड़ बांटने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। साथ ही काश्तकारों को सब्सिडी भी दी जा रही है। इस प्रजाति की खासियत यह है कि इससे शीतकाल में ज़्यादा चिलिंग टाइम की ज़रूरत नहीं पड़ती। सामान्य ठंड में भी सेब के पौधों में अच्छी बढ़त होने लगती है। महत्वपूर्ण बात यह है कि डेलिसस प्रजाति के पेड़ जहां 5 वर्ष बाद फल देता है, वहीं नई प्रजाति में तीसरे वर्ष से उत्पादन होने लगता है और इसका पेड़ डेलिसिस की तरह ज़्यादा बड़ा नहीं होता। ऐसा माना जा रहा है कि इससे काश्तकारों की आर्थिकी मजबूत होगी और जोशीमठ को आधुनिक फल पट्टी के रूप में पहचान मिलेगी। दरअसल जिला योजना के तहत उद्यान विभाग जोशीमठ की पहल पर उद्यान विभाग की ओर से जोशीमठ क्षेत्र के आसपास के गांवों को पर्यटन के साथ उन्नत किस्म की बागवानी के रूप में विकसित करने की तैयारी की जा रही है। इसके तहत काश्तकारों को क्लोनल रूट स्टॉक जैसी नवीन प्रजाति के सेब के पेड़ दिए जा रहे हैं, जिससे जल्द और अच्छी क्वालिटी के फलों की पैदावार होगी। उद्यान सचल दल जोशीमठ के अधिकारी सोमेश भंडारी ने बताया कि जोशीमठ में वातावरण इन प्रजाति के फलों के लिए मुफीद और अनुकूल है। इसके लिए क्षेत्र में क्लस्टर भी बनाए जा रहे हैं। किसानों को अनुदान पर नवीन प्रजाति के सेब 100 रुपये प्रति पेड़, अखरोट 50 रुपये प्रति पेड़ के हिसाब से काश्तकारों को दिया जा रहा है। भंडारी के मुताबिक पौधों की डिमांड के आधार पर पौधे आ चुके हैं और वितरण भी लगभग पूर्ण हो चुका है। उद्यान विभाग जोशीमठ की इस पहल को स्थानीय लोग काफी सराहना कर रहे हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि इस प्रकार के प्रयासों से आने वाले समय में पर्यटन व्यवसायियों के साथ साथ काश्तकारों को बड़ा फायदा मिलेगा। बदलाव के दौर से गुजर रही जोशीमठ प्रखंड की सेब बागवानी को ठोस योजना की आवश्यकता है। समय की नज़ाकत को भांपते हुए सीमांत के बागबानों को ऐसी प्रजाति का चुनाव करना है जो आने वाले सुखद भविष्य की गारंटी भी दे सके।
काशीपुर में आज विभिन्न धार्मिक स्थलों की कमेटियों के पदाधिकारियों तथा प्रशासन की एक संयुक्त बैठक आयोजित की गई। उप जिलाधिकारी काशीपुर की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में हाईकोर्ट के द्वारा धार्मिक स्थलों पर लाउड स्पीकर बजाने के लिए तय किए गए मानकों से बैठक में पहुंचे धार्मिक स्थलों के पदाधिकारियों को अवगत कराना था। काशीपुर कोतवाली में आयोजित इस बैठक में उप जिलाधिकारी काशीपुर गौरव कुमार के अलावा प्रदूषण नियंत्रण विभाग के क्षेत्रीय अधिकारी नरेश गोस्वामी तथा स्थानीय पुलिस अधिकारियों के अलावा सभी धार्मिक संप्रदायों के प्रतिनिधि मौजूद रहे। बैठक के दौरान स्थानीय प्रशासनिक अधिकारियों ने हाईकोर्ट के द्वारा धार्मिक स्थलों पर लाउड स्पीकर बजाने के लिए तय किए गए मानकों से बैठक में पहुंचे धार्मिक स्थलों की कमेटियों के पदाधिकारियों को अवगत कराया। इस दौरान उप जिलाधिकारी गौरव कुमार ने आयोजित की गई इस बैठक के बारे में बताते हुए कहा कि इस बैठक में हिंदू, मुस्लिम और सिख धर्म के लोगों के द्वारा शिरकत की गई। वहीं इस बैठक का मुख्य उद्देश्य बैठक में पहुंचे सभी लोगों को हाईकोर्ट के ताज़ा आदेश से अवगत कराना था, जिसमें धार्मिक स्थलों पर दिन में 50 डेसिबल तक ध्वनि और रात्रि में 40 डेसिबल तक साउंड के लिए अनुमति दी गई है। साथ ही उन्होंने बताया कि प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा साउंड मीटर के द्वारा साउंड को बताया गया कि यह साउंड कितना होगा। उन्होंने आशा व्यक्त की कि सभी लोग इसे फॉलो करेंगे।
आज एक कोतवाली में जो बैठक की गई, इसमें हमारे हिंदू समुदाय, मुस्लिम समुदाय और सिख समुदाय के लोग थे और वार्ता का मुख्य विषय था हाई कोर्ट के रिसेंट जजमेंट, जिसमें कि 50 डेसिबल तक साउंड दिन में और 40 डेसिबल साउंड रात में के साथ लाउड स्पीकर को अनुमति दी गई है। उसके संबंध में आज सबको अवगत कराया गया। प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड से साउंड मीटर से इस साउंड के बारे में बताया गया कि ये साउंड कितना होता है और ये देखा गया कि हमारी बोलने की बातचीत के लगभग ये साउंड होता है, तो लाउड स्पीकर अलग से लगाएंगे तो साउंड ज़्यादा हो जाएगा। और इस क्रम में सबको बता दिया गया है और आशा है सब लोग इसको फॉलो करेंगे।
के वरिष्ठ नेता और पूर्व गृह मंत्री सुबोधकांत सहाय ने दिल्ली में हुई ट्रैक्टर परेड और हिंसा को लेकर केंद्र सरकार को दोषी माना है। उन्होंने सवालिया निशान उठाते हुए कहा कि दिल्ली का लाल किला देश का गौरव है। लाखों की तादाद में प्रदर्शनकारियों का लाल किले तक पहुंच जाना और वहां पर इतने बड़े पैमाने पर उपद्रव करना केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार की चूक है। साथ ही उन्होंने यह भी माना कि किसानों को लेकर देश में आज जो भी स्थिति उत्पन्न हुई है उसका जिम्मेदार सिर्फ केंद्र सरकार है। उनके इशारे पर ही किसानों के बीच में ऐसे असामाजिक तत्व सक्रिय हैं जो किसान आंदोलन को बदनाम करने के लिए भरसक प्रयास कर रहे हैं। देश के इतिहास में यह शर्मनाक घटना है और सरकार को इसे गंभीरता से लेना चाहिए। देश में अगर किसानों की बात की जाए तो पंजाब सबसे अग्रणी या भूमिका में रहता है और आज उसी राज्य के किसानों पर प्रश्न चिन्ह लग रहा है, जो एक जांच का विषय है और केंद्र सरकार को इसमें निष्पक्षता से जांच कर सार्वजनिक करना चाहिए कि किसान आंदोलन में जो उपद्रवी और असामाजिक तत्व शामिल थे आखिर वह कौन थे।
बनता जा रहा है, congress का क्या स्टैंड रहेगा इसमें?
किसी का भी मैं आप कह सकता हूं कि मैं देश का होम मिनिस्टर रहा हूं और जो घटना घटी है बहुत सिंपल घटना है। लाल किला इस देश का धरोहर, it can't be taken so easily. Why police allow to reach up to that? और कोई ऐसा नहीं है कि एक मिनट में घुस गए लोग, जो सारी चीजें आई हैं। दूसरा कि जो लोग उत्पात करना चाहते थे उनका पहले से इस बात का घोषित था कि हम किसान महा जो मोर्चा है उसकी बात नहीं मानेंगे, हम अपना करेंगे। वो लोग क्यों पुलिस के ही साइड में थ्रू आउट रहे? तो जो लोग देश चला करके राजनीति करना चाहते हैं वो गलत लोगों से पंगा ले रहे हैं। इतिहास गवाह है कि किसान और that to Punjab, आप इसको ऐसे नहीं डील कर सकते। मैं पंजाब में चुनाव प्रक्रिया कराया हूं, पंजाब का पीस प्रोसेस कराया हूं। आज इनके द्वारा फिर से वो सारी नाम की चर्चा हो रही है जिसको मैं नहीं करना चाहता हूं। तो अपनी राजनीति को पूरा करने के लिए कि किसानों के आंदोलन को बर्बाद करने के लिए आप इतना बड़ा स्टेक ले सकते हैं देश की सुरक्षा के साथ? ये है असल।
जहां एक और केंद्र सरकार स्वच्छता मिशन के नाम पर अरबों खरबों रुपए खर्च कर देश को स्वच्छ बनाने की मुहिम में जुटी हुई है, वहीं आस्था का केंद्र पीराने कलियर गंदगी के अंबार से अटा पड़ा है। रुड़की से 7 किलोमीटर की दूरी पर विश्व प्रसिद्ध दरगाह साबिर साहब की मौजूदगी की वजह से देश ही नहीं विदेशों से भी लोग यहां पर बड़ी आस्था के चलते भारी तादाद में पहुंचते हैं। पर दरगाह प्रबंधन की तरफ से करोड़ों रुपए सफाई के नाम पर खर्च करने के बावजूद तीर्थ स्थल पर गंदगी का अंबार साफ देखने को मिलता है। वहीं नगर पंचायत होने के बावजूद भी इस धर्मनगरी में सफाई नहीं हो पाती। दूर दूर तक फैली पॉलीथीन के कचरे को साफ तौर पर देखा जा सकता है, पर इस सब के बावजूद कोई भी विभाग इस गंदगी की जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। अब देखने वाली बात यह है कि आखिर इस गंदगी से तीर्थ स्थल को कब तक राहत मिलती है।
ये है जेएमडी न्यूज एंड नेटवर्क और आप देख रहे हैं itvhindustan.